नमस्कार में दिक्षा गुल्स्रेस्ट वोईस टीवी यूपी पर आप सभी का स्वागत है इस वक्त की खबर फ्रोजाबास से आ रही है एक महंद कारोप जूठे केस में फरसानी की कोशिश कर रहे विधाय धुमाफिया ताले राम के घर बुलाकर करीं दस लोगों से पिटवाया और जूतें भी मारे आज चदवार समिती में प्रेस कॉंफ्रेंस कर मेडिया को भी पूरी जानकारी पंकत जैन किस इंड़ वाज यहां पर बात पर रखिए अपनी ऐसा था अगस्तमा में जोए स्टेडियम की स्कीमाई थी गाम चंदवार में जिसके लिए जैन मंदीरी जो पार्क एक बीगा जमीन में लग बग बनी है जिसमें एक लाकी टॉक खरंजा भी लगा है उस पज़े विदायक द्वारा जो है जैसी भी चलवाने की जो है कोसिश की गई अरस्तमा में विदायक बिदायक मुकेस वर्मा के द्वारा जिसे मैंने कमेटी के माध्यम से चौकी इंचाइज वे लेकपाल के माध्यम से रुकवाने की कोसिश की थी बेनामा सदा जगह थ उसी की खुननस में भी पांच बारत वो जा एक इसकार दस लोगों के मादन से मुझे बहाने से बुलवाया गया भूमाफी अताले गाम के आवास पर और भा मैंने बिदायक जी का अबदन किया इससे पहले में कुछ कहता हूँ मुझे जूतों से मारने लगे बोले तो गाओं के लोगों से पैसे लेता है पानी के मामेहन की गालियां देता है और तों को जब अधस्ती मेरी और धकिलते वो बोले ऐसे चपल जूतों से मारो बिदायक जी उनके साथ पांच गाड़ियां थी पच्छिस तीस अग्यात लोग थे जिने में नहीं नहीं जान बाग के वहां से जान बचाई फिर मैंने कमेटी पजादकावियों को सुचित किया फिर शाम के टाम में फिर वजाबाद चला आया फिर वजाबाद आने पता चला कि किसी लड़की के मात दिम से मुझे पचेड़ खानी का मुकंदमा लगभा दी गया है यहां हम लोगों का इगटा होने का मत्तद है कि हमारी जो जैन पुजारी गण है जो चन्वार मंदिर पे लगबग 20 वर्स से रह रहे हैं उनके उपर शुकावाद विधायक मुकेश वर्माजी एवं अन्न कुछ भूमाती है जो वहां रहती है उनके द्वारा एक लिखित तहरी थाना चन्वार में दी गई है और इनके उपर यह आरूप लगाए गया कि यह कहीं वहां जाकर बच्चों को चेड़ती हैं या अब शब्द का प्रयोग करती हैं इनको बुलाया गया और वहां जूतों से चपनों से मारा गया और धंकी री गई कि तुह यहां से जितनी जमीन हो उसके कबजा करना इस तरीके का वक्तव एक प्रतिनिती द्वारा विधायक मुकेश वर्माजी द्वारा स्वेम दिया गया है और इस तरीके का कथन उनके द्वारा एक अनुचित बयान है इस तरीके का बयान देना गलत है इसके लिए हम पूरी प्रसासन से एवन सासन से नय उचित कारवाई चाते